नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। रुक करेंगे उत्तराखंड की खबरों का। प्रदेश में बीजेपी सरकार के चार साल पूरे होने से पहले कांग्रेस ने जनआक्रोश रैली निकालकर सरकार की नाकामयाबी को जनता के बीच रखा। प्रदेश भर में कांग्रेस पार्टी द्वारा जन आक्रोश रैली का आयोजन किया गया, जिसका शुभारंभ श्रीनगर गढ़वाल से किया गया। इस दौरान चमोली, पौड़ी, रुद्रप्रयाग से हजारों की संख्या में कांग्रेसी कार्यकर्ता पहुंचे और उन्होंने नगर क्षेत्र के विभिन्न मार्गों से होते हुए रैली निकाली। रैली में कांग्रेस के बड़े नेता भी शामिल हुए। हल्द्वानी में तस्कर आम लोगों और पार्षदों पर भी हमला कर रहे हैं, जिससे गुस्साए पार्षदों ने ssp प्रीति प्रियदर्शनी से मुलाकात करते हुए उन्हें ज्ञापन दिया। साथ ही मांग की है कि शहर में स्मैक तस्करी को पूर्ण तरीके से बंद किया जाए और पार्षद से मारपीट के मामले की निष्पक्ष जांच हो और तस्करों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। आए दिन स्मैक तस्कर सहित अन्य आपराधिक गतिविधियों में लिप्त लोगों द्वारा आम जनता और जनप्रतिनिधियों को भी परेशान किया जा रहा है। वहीं पार्षदों की मांग पर ssp ने कहा है कि सभी आपराधिक गतिविधियों में लिप्त और स्मैक तस्करी के आरोपियों के खिलाफ पुलिस सख्त कार्रवाई कर रही है। चारधाम देवस्थानम बोर्ड बनने से तीर्थ पुरोहितों का लगातार विरोध चल रहा है। वहीं मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने देवस्थानम बोर्ड पर विचार करने की बात कही है। शुरू से ही बोर्ड के बनने पर उसका विरोध किया गया और आज सरकार द्वारा उस पर सोचने और विचार विमर्श करने की स्थिति भी आ गई है। जल्द शुरू होने वाली चारधाम यात्रा की तैयारी सरकार को शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि पिछले साल कोविड 19 के कारण चारधाम यात्रा नाममात्र को ही थी। इस बार लोग बागवाहन स्वामी और व्यवसायी सबने आस लगा रखी है कि इस बार की यात्रा ठीक ठाक हुई तो पिछले साल की कमी को पूरा किया जाएगा, लेकिन सरकार अगर अभी से तैयारी नहीं करती है तो ऐसे में सवाल उठता है कि आम जो आदमी है और जो व्यवसायी हैं, जो आस लगाकर बैठे हैं, उनकी आस कैसे पूरी होगी। ऋषिकेश मनसा देवी के नजदीक हरिद्वार रोड पर 600 गज जमीन का मामला सुर्खियों में है। उक्त भूखंड पर एक संत अपना दावा कर रहा है, जबकि दूसरे पक्ष ने उनके पास जमीन के मालिकाना हक से जुड़े तमाम दस्तावेज होने की बात कही है। बताया जा रहा है कि इस मामले में डीएम की जांच में भी संत का जमीन से दूर दूर तक ताल्लुक न होने के बाद साबित हो चुकी है। नाथीराम ने यह भी बताया कि जमीन को लेकर एक मामला कोर्ट में भी विचाराधीन है। आरोप लगाया है कि प्रकाशानंद उनकी जमीन को जबरन कब्जने की कोशिश कर रहा है। संत पर उन्होंने दबाव बनाने का आरोप भी लगाया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से की गई किसान महापंचायत में केंद्र के कृषि बिल का हर स्तर पर विरोध करने के लिए निर्णायक संघर्ष का आह्वान किया गया। किसानों ने कहा है कि किसान हित के देश भर के किसानों को संगठित होना होगा। डोईवाला में किसान महापंचायत की गई थी, जिसमें हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा के अलावा उत्तराखंड के विभिन्न जनपदों से किसानों ने शिरकत की। उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।